नमस्कार दोस्तों, बोल स्काय में आपका स्वागत करती हूँ तो चलिए जानते हैं पूझव में घंटी बजाने के क्या अलाब मिलते हैं घंटी से कई धार्मिक मानेदाय जुड़ी हैं और इसके अलावा इसका वैज्ञानेक कारण भी होता है हमारे विज्ञानिकों के अनुसार घंटी की ध्वनी से वातवरण में कमपन पैदा होता है जो वायू मंडल में काफी दूर तक जाता है जिसके कारण इसके रास्ते में आने वाले सभी जीवाणों और टॉक्सिक आदी नश्ट हो जाते हैं और आसपास संपूर्ण वातवरण शुद्ध हो जाता है मंदर की घंटियों की आवाज मस्तिश के दाई और बाई हिस्से को संतुलित करती है जैसे ही आप घंटी बजाते हैं उसे एक तेज आवाज पैदा होती है ये आवाज 10 सेकेंड तक गूंचती है इस गूंच की अविधी शरीर के सभी साथ हीलिंग सेंटर को अक्टिवेट करने के लिए काफी अच्छी होती है इससे एक आगरता बढ़ती है, मन भी शांत रहता है घंटी की ध्वनी, मन, मस्तिश्क और शरीर को उर्जा और शक्ति ब्रदान करती है और मनुष्य सकरात्मक उर्जा से घिरा रहता है जहां भी हमारे देवी देफताओं का वास होता है उस स्थान को हम बहुत ही पवित्र मानते हैं और वहां घंटी की ध्वनी उस स्थान को और भी पवित्र बना देती है इतना ही नहीं घंटी की आवाज से हम अपने देवी देफताओं का आवाहन करते हैं इस विडियो में फिलहाल इतना ही लाइफस्टाइल से जुड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहें बोल्सकाय